स्योहारा में क्षेत्र में बढ़ रहे गुलदार के आतंक के बीच नगर पालिका से आगे बूढ़े रणमार्ग पर उस समय सनसनी मच गई। जब राहगीरों ने एक गुलदार को बीच सड़क पर देखा तो उनके होश उड़ गए। राहगीरों के शोर के बाद गुलदार मार्ग के रास्ते में स्थित एक पुलिया में घुसकर बैठ गया। सूचना पर पहुंचे चेयरमैन फैसल वारसी गुलदार की सुध लेनी चाहिए तो उन्होंने पाया कि गुलदार एक पैर से घायल है। बाद में मौके पर पहुंचे कस्बा प्रभारी तनवीर अहमद हेड का विपिन कुमार, हेड का बृजपाल सिंह आदि ने भीड़ को कम करते हुए वन विभाग को सूचना दी। समाचार लिखे जाने तक गुलदार पुलिया में ही अपना आशियाना बनाकर छुपा हुआ था, जबकि लोगों की भीड़ उसको देखने के लिए उत्सुकता में थी। स्योहारा से नज्म सिद्दीकी की रिपोर्ट।
रोड पे गुलदार देखा गया है, क्या है पूरा मामला?
देखिए, आधे घंटे पहले सूचना आई थी, कुछ मछली वाले वहाँ मछली सुखा रहे थे तो एक जख्मी हालत में चीता है तो काफी बड़ा है और आक्रामक है, उसके साथ चोट भी लगी हुई है। उन लोगों ने हमारे ऑफिस फोन किया और हम क्योंकि इस रोड पे आए दिन घटनाएं होती हैं, गुलदार, चीता, ये लोग जंगली जानवर आए दिन आते रहते हैं, तो हमने इस रोड पे लाइट्स भी लगा दी थी क्योंकि इस रोड पे कब्रिस्तान, शमशान, मदरसा, आम जनों को बहुत परेशानी थी। रात में एक भय का माहौल था, दहशत थी, उससे बचने के लिए हमने इसमें सैकड़ों पोल लगा दिए, लाइट लगा दी, बहुत लोगों को राहत मिली। अब वो उस पाइपलाइन के अंदर छुपा बैठा है। हम देखने गए, प्रयास किया तो निकल के उसने कामिल भाई पर हम पे अटैक किया, जिसके चलते हम दोनों गिर भी गए अभी वहाँ। और वन विभाग को भी सूचना दे दी, आधा घंटा हो गया, वो भी पहुंचने वाले होंगे। पुलिस मौके पे है, मीडिया, तमाम लोग, भीड़ आप देख रहे हैं, लेकिन काफी गुस्से में है ये जो चीता है। अब इसके पाइप के अंदर बैठा हुआ है और निकलने का प्रयास कर रहा है। टीम आ जाएगी, रेस्क्यू करके, चोट है तो इलाज करा के इसको वन विभाग के हवाले कर दिया जाएगा और अपना फिर वो आगे हो जाने।